Welcome learner. Taj Mahal, Taj Mahal भी एक और एक Indo Islamic architecture का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है ताजमहल। ताजमहल की खूबसूरती के बारे में हम जितना भी बताएँ उतना कम है। ताजमहल को आप जितना दूर से देखो, पास से देखो, साइड से देखो, पीछे से देखो, हर तरह से इसकी खूबसूरती बढ़ती रहती है। मतलब खूबसूरती का वर्णन करना हमारे लिए शायद नहीं है। इतनी खूबसूरत तरीके से ताजमहल को बनाया गया था। और ये ताजमहल की जो चार स्तंभ है, चार स्तंभों में भी आप अगर माइन्यूटली कभी देखा होगा या फोटो में भी देख लेना, उस खंबे को भी नहीं छोड़ा था आर्टिस्ट ने। कितनी सुंदर तरीके से ये इसमें डिजाइन किया था, आर्किटेक्चर किया था। इसमें खुदाई का काम है, ये इसमें पेंटिंग सिर्फ कलर पेंटिंग नहीं है, इसमें खुदाई का काम है। जो खंबे है, खंबे को भी सामने से अगर अच्छी तरह से देखोगे तो खंबे में भी बहुत ही सुंदर तरीके से बहुत कैलकुलेशन करके, नाप करके, कहीं कुछ भी छोटे बड़े डिजाइन नहीं हुआ, सारी चीजें बहुत बैलेंसिंग वे में डिजाइन करके इस खंबे को भी बहुत सुंदर तरीके से बनाए थे, नीचे से लेके ऊपर तक। अब आती है बीच में जो ताजमहल, ताजमहल का बीच में जो है, बीच का जो हिस्सा है उसमें जाली जाली करके जो डिजाइन उन्होंने बनाए थे, और सिर्फ अंदर की जो डिजाइन है, बाहर की दीवार और अंदर की दीवार, दीवार कहीं पे भी किसी तरह से नहीं छोड़ा गया। और जो ऊपर का जो खम एक, एक जो गुंबद है, गुंबद में भी कितनी सारे लाइन बना के कितनी सारे डिजाइन किया था उन्होंने, बहुत सारे डिजाइन किया था नीचे से लेके ऊपर तक। बहुत ही अच्छी तरह से अगर आप देखोगे तो ताजमहल को देखने के लिए आप चाहे वो बहुत सारे सनलाइट में भी देखो या चांदनी रात में देखो, ये तो इसकी खूबसूरती कहीं भी किसी तरह से कम नहीं होती है। और दूसरी बात है, अगर हम इस ताजमहल को आ, सामने से जाके, एकदम सामने से जाके जब हम इसको देखेंगे तब हम और भी आश्चर्य हो जाते हैं कि कैसे बनाए थे आर्टिस्ट ने, क्योंकि आ, संगमरमर के पत्थर में डिजाइन बनाना, क्योंकि एक पत्थर को थोड़ा सा खोदने से ही वो टुकड़ा हो जाती है। उन्होंने किस तरह से, कौन सी टूल से ये डिजाइन किया था और उसमें पेंटिंग भी किया था, क्योंकि नॉर्मली हम ये कहते हैं कि पेंटिंग करने से कोई भी कलर संगमरमर के पत्थर में आप लगा के देखो, वो जब तक नहीं सूखता है तब तक उसके आसपास में आप नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये थोड़ा सा स्लिपरी होते हैं। हम स्लिपरी के जगह पे ड्राइंग कलर रुक, रुकता कम है, और इसीलिए हम ये कहते हैं कि ये जो संगमरमर के पत्थर में उन्होंने जो डिजाइन किया है, जो आर्किटेक्चर उन्होंने किया है, जितनी सुंदर तरीके से उन्होंने किया है, सारे आर्टिस्ट को बिल्कुल ये कह सकते हैं कि उतनी कितनी मास्टरी थी अपने आ, अपने विषय पे। तो ताजमहल के बारे में हम जानते हैं। The Taj Mahal is itself one of the biggest example of Indo-Islamic architecture in India. It was commissioned in 17th century by Mughal ruler Shah Jahan in memory of his beloved wives as a symbol of love. The magnificent monument is one of the seven wonders of the world, made up of white marble decorated with calligraphic verses from the Quran, considered the best example of Mughal architecture. Mughal Emperor Shah Jahan is a well-known figure until today for its building construction activities, especially for Taj Mahal. He got Taj Mahal constructed as a memorial for his beloved wife Mumtaz Mahal. In his building there are two tombs, one of his wife Mumtaz and the other of his own. In fact, such memorial building constructed over the tombs are called maqbaras. Construction of Taj Mahal is a fine blend of Indian and foreign styles of architectural art. See, this is a Taj Mahal. Taj Mahal picture. और ये ताजमहल का पिक्चर है दिन की सनलाइट में, जब सन एकदम से आ, बहुत ज्यादा हमें सनलाइट आ रही है इसमें ताजमहल में, जैसे दोपहर के टाइम पे, तो ताजमहल की खूबसूरती चाहे वो रात का हो चाहे वो दिन का हो, ताजमहल की खूबसूरती एज इट इज है। और उसकी जो बाहर जितनी दूर से देखो, क्योंकि व्हाइट एकदम से दूर से भी हम देखते तो कहीं कहीं हमें नजर में नहीं आता कि इसे डिजाइन कैसा है, लेकिन इसमें जो डिजाइन उन्होंने बनाए हैं आर्किटेक्चर ने, आर्टिस्टों ने, सारे डिजाइन को हमें दूर से ही पता लग रहा है, फोटो में ही इतना अच्छा लग रहा है तो सामने से कितना अच्छा लगेगा। ताजमहल में जैसे ये दिन वाला, दिन का पिक्चर है, चित्र है ताजमहल का, इसमें भी इसकी सुंदरता, इसमें भी इसकी हर चीजें डिजाइन सारे नजर आ रही है। अब देखते हैं ताजमहल अब पूर्णिमा के, पूर्णिमा में जो रात के समय पे ताजमहल की चित्र देखने लायक होती है। एक रात में पूर्णिमा में, पूर्णिमा के साथ ताजमहल का सबसे आकर्षक दृश्य देखा जा सकता है। ये देखने के लिए बहुत दूर दूर से लोग आते हैं ताजमहल को देखने के लिए पूर्णिमा के रात में। वो दृश्य इतना ही सुंदर होता है, इतना ही आश्चर्यजनक होती है जो कभी मन से नहीं जाती है। तो ये पूर्णिमा की रात में ताजमहल की दृश्य है। तो ताजमहल को किसी तरह से ही देखो, दिन में देखो, रात में देखो, दोपहर में देखो, सुबह मॉर्निंग में देखो, कभी भी देखो, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। ताजमहल बहुत ही सुंदर तरीके से हम हमेशा इसकी खूबसूरती बरकरार रहती है, इसकी ब्यूटी हमें हमेशा ही सुंदर लगते हैं, आकर्षक, आकर्षण करता है। राजस्थान में मकराना की खदानों के सफ़ेद संगमरमर का पत्थर ताजमहल के निर्माण के लिए लाया गया था और इसके निर्माण कार्य को मज़बूत करने के लिए चूने के प्लास्टर का उपयोग मोटर का रूप में किया गया था। शाहजहां ने 1628 से 1658 ईस्वी तक शासन किया और इस अवधि के दौरान इसने ताजमहल के निर्माण के लिए 22 साल बिताए। इस भवन का मुख्य रूप से लेआउट इसके विभिन्न भागों के अनुपात और सुंदर अरबी शिलालेख पर विशेष रूप से और ज़ोर दिया गया है। ज्यामितीय डेकोरेटिव मोटिव्स और कुछ अन्य निर्माण संबंधी पहलू जैसे क्यूबिकल ब्रैकेट, बेसमेंट की डिज़ाइनिंग और मंच का उच्च स्तर स्तर वास्तुकला की भारतीय शैली के कुछ बेहतरीन प्रतिनिधित्व है। ये है गुल गुंबद। गुल गुंबद को कितनी सुंदर तरीके से डिज़ाइन किया है, एक सुंदर सा ट्रेडिशनल लुक देखने को लगता है। बहुत लगता है बहुत प्राचीन कोई एक इतना सुंदर इमारत है जिसमें इसकी खूबसूरती अभी भी बरकरार रखा है। तो ये भी एक Indo Islamic architecture का बहुत अच्छा एग्ज़ाम्पल है। गुल गुंबद का ऊपर का गुंबद जो है, ये बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया है। यही है Indo Islamic architecture का, यही है मेन आइडेंटिटी हम कह सकते हैं कि हर इमारतों के ऊपर एक गुंबद हमें मिलता है, देखने को मिलता है और हमेशा खंबे होते हैं, इसके चारों ओर खंबे होते हैं। बहुत सारे इस तरह की आइडेंटिटी रहता है, बहुत सारे इस तरह से, इस तरह से फीचर्स रहती है, मेन फीचर्स रहती है, जिसे हमें पता लगता है कि ये Indo Islamic architecture का एग्जाम्पल है। और गुल गुंबद का आप देखिए जरा कितनी सुंदर ये जो वॉल बनाया है, इसमें जो खंबे बनाया है, खंबे को कितना ज्योमेट्रिकल शेप में डिजाइन किया है, नीचे से लेके ऊपर तक कहीं आपको नहीं लगेगा कि ये डिजाइन कहीं कम कहीं ज्यादा, ऐसा नहीं है, बहुत सुंदर तरीके से इसमें डिजाइन किया है। गुल गुंबद के बारे में हम जानें, 14वीं शताब्दी ईस्वी के दौरान विशेष रूप से दक्षिण भारत में कई छोटे राज्य में, इनमें से एक राज्य को बहमनी साम्राज्य के नाम से जाना जाता है। भारतीय स्थापत्य शैली के अलावा बीजापुर के गोल गुंबद में मिस्र, तुर्की और फारसी वास्तुकला का भी प्रभाव था, जिसे ब्राह्मण राजा ने बनवाया था। गुल गुंबद का ये जो चित्र है, इस चित्र में आप देखिए जरा नीचे से सीढ़ियाँ, कितनी सारे सीढ़ियाँ जा रही है ऊपर जाने के लिए। तो ये जो गुंबद बनाए हैं, कहीं हमेशा ये ऊपर की ओर दिखाने के लिए, ऊपर की तरफ़ दिखाने के लिए, ये सीढ़ियों से ऊपर जाने मतलब हर तरीके से इसको दिखाने का जो स्टाइल है, हर तरीके से ये जो बीच में एक कुछ ये जो एक जैसे बीच का जो एक कोर्टयार्ड बनाए हैं, कोर्टयार्ड में एक सीढ़ी टाइप का, मतलब सुंदर से हर तरह से इसकी ब्यूटी को बढ़ाने के लिए जितनी सारे हो सकता है कि डिजाइन इसमें डालते गए थे। गोल गुंबद के निर्माण में समर्थित ईंटें के उपयोग किया गया है, जिसमें चूने की प्लास्टर के सीमेंट किया गया है। गोल गुंबद के निर्माण में एक ऐसी बहुत सारे जो गोल गुंबद का इस तरह से बहुत सारे निर्माण किया गया था। जैसे गोल गुंबद को हम अगर देखते हैं तो बहुत सारे इस तरह से देख, देखने को ये मिलता है कि गोल गुंबद में ऐसी एक गैलरी है, जिस गैलरी को हम हमें लगता है कि ये विस्परिंग गैलरी कह सकते हैं, उसके बारे में भी हम बात करते करेंगे। ये बीजापुर के मोहम्मद आदिल शाह ने 17वीं शताब्दी के जो एडी में गोल गुंबद का निर्माण किया। यह कर्नाटक का बीजापुर शहर में स्थित है। कभी अगर कर्नाटक जाएँगे तो आप जरूर देख के आना। ये गोल गुंबद बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है Indo Islamic architecture का। ये है उसका विस्परिंग गैलरी। इस गैलरी का खासियत ये है, इसमें अगर आप अंदर में जाके कोई हल्का सा बात करेंगे, छोटा सा कोई हल्का सा धीरे से बात करेंगे तो ये बहुत दूर तक गूंजता है, बहुत दूर तक सुनाई देता है। और अगर आप इस विस्परिंग गैलरी में आप जाएँगे, आपको लगेगा कि आपके बगल में ही कोई बात कर रहे हैं, लेकिन आप आसपास में देखोगे तो कोई है ही नहीं। तो ये इसकी विस्परिंग गैलरी तब के समय पे इस तरह से सम्राट सम्राट ने बनाए थे कि कोई भी किसी तरह की कोई साजिश कर रहे, कोई प्लानिंग कर रहे, तो वो सबको समझ में आ जाती थी। तो ये इस तरह से सम्राटों का कितनी प्लानिंग था, कितनी अच्छी तरह से उन्होंने बनाए थे, ताकि किसी तरह से कुछ भी चीजें हमारा ऐतिहासिक जो इम्पोर्टेंस है कहीं तरह किसी तरह से वो खत्म ना हो जाए, कहीं इस, इन उन उनकी प्लानिंग या उनके बारे में किसी तरह से बाहर बात ना पहुँच जाए, अंदर की बातें। तो इस तरह से ये जो विस्परिंग गैलरी है, विस्परिंग गैलरी में हल्का सा हमने जब गए थे इसमें जाके खड़े होके हमने हल्का सा बात किया था, तो ये बाहर में जाके हम बाहर में भी हमारे फ्रेंड सर्कल थे, तो वो कह रहे थे कि तुम इतनी से, हमने तो हल्का सा बात किया था क्योंकि वहाँ तक जाके बहुत अच्छी तरह से उनको सुनाई दिया।
बहुत दूर तक इनकी बातें पहुँचती है। ये गैलरी का डिज़ाइन ही ऐसा बनाए थे ताकि ये बहुत दूर तक ये पहुँचे। ये गैलरी में जो आप आप देखिए जरा इसमें डिज़ाइन, अंदर की डिज़ाइन आप देखिए, ऊपर का जो डिज़ाइन उन्होंने बनाए थे, बहुत सुंदर तरीके से ये डिज़ाइन बनाए थे। एकदम छत का जो डिज़ाइन बना है, कहीं कुछ हमें नहीं लग रहा है कि कहीं कुछ कैमरा लगा है, कहीं कुछ भी लगा है। अभी तो हमें देखने के लिए कैमरा चाहिए होती है, बहुत सारी टेक्नोलॉजी आ गई, हमें, हमारे लिए बहुत आसान हो गया है हमारे जीवन को संभालने के लिए, हमारे जीवन, हमें अपने आप को संभालने के लिए। लेकिन उस टाइम पे ये जो गैलरी उन्होंने बनाए थे, कितना साइंटिफिकली बनाए थे या साइंटिफिक वे में बनाए थे, जिसकी वजह से इसमें कोई भी इस तरह की इलेक्ट्रॉनिक्स चीजें है नहीं। लेकिन अगर अंदर कोई भी बात हो, हमें बहुत दूर तक ये बातें पहुँचती है। तो आइए व्हिस्परिंग गैलरी के बारे में हम थोड़ा सा जानें। मकबरे की ठीक नीचे गोलाकार आकार की गैलरी प्रसिद्ध और प्रतिष्ठित व्हिस्परिंग गैलरी है। यह एक वैज्ञानिक आश्चर्य है, अवश्य आश्चर्य है, क्योंकि हमें कुछ पता ही नहीं है, इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स कुछ नहीं है या यहाँ पे कोई भी कैमरा या कुछ भी नहीं है जो जो कि यहाँ की बातें बाहर तक पहुंचाएँगे जो हमने आपको बताए थे। बस थोड़ी सी फुसफुसाए और आवाज तेज हो जाएगी और गुंबद को पार काफी दूर तक पहुँचती है और, और लोग उन्हें स्पष्ट रूप से सुन सकते हैं। सो तो धीरे से हल्का सा बोलेंगे लेकिन स्पष्ट रूप से वो सुन सकते हैं। ध्वनि द्वारा तय की गई दूरी का अंदाजा लगाने के लिए मान ले कि 40 मीटर्स अविस्मरणीय है ना। आप जो भी आवाज करते हैं वह कम से कम सात आठ बार गूंज के माध्यम से वापस आती है। सात आठ बार एक बातें को मतलब कितनी बार इको होती है, कितने सारे इसमें डिजाइन है, कितने सारे इसमें आर्किटेक्चर है, कितने सारे इसमें आ, वो उन्होंने जिस तरह से आर्कियोलॉजी जो आर्टिस्ट ने बनाए थे, कितने सारे इसमें कैलकुलेशन करके बनाए थे कि सात आठ बार एक बात को सात आठ बार सुनाई देता था कि स्पष्ट रूप से पता लग जाए कि क्या बात चल रही है। तो ये गोल गुंबद का ये चित्र है, पूरे सामने से लेके पीछे तक बहुत ही सुंदर तरीके से गोल गुंबद का चित्र। आप कभी भी बीजापुर जाओगे आप जरूर देखना गोल गुंबद के चित्र।